नमस्कार आप देखरे हैं मुदाप न्यूज मैं हुजय श्री नाटदा खबर में जाने से पहली नज़ डालते हैं आज की न्यूस एटलाइन्स पर स्वेम भूद आविदार बन पेचार को उत्रे कॉंग्रिस के पूर्व विधायग गजेन विसिंग शप्तावत वल्लब नगर के घूपड़ी से किया चुनाप शंठनाद अल सुबा आग लगने से हिरन मंगरी में मचा हड़कंप बंगार की छै दुकाने पूरी तर जलकर दुखाक कुराबड में फिर एक महिला न किया अत्महत्या मुह अंधेरे फासी के फंदे पल लचक कर ली अंतिर सांस और चुनाप वायोग नेक शुरू किया एक माह का अभियान मचदाता पहचान पत्र बनवाने के लिए युवाउं को करेंगे जान पूरुक और आपका प्रिविस्तार से सबसे पहले बात करते हैं स्वयम भूतावितार की लगता है कॉंग्रस के पूर्व विधायक ने खुद को इस बार का भी दावितार मान लिया है इसलिए वशेत्र में प्रचार प्रसार को निकल पड़े है हाला कि पात्य हाई कमान ने तो अभी तक मुख्य सेवक कौन होगा इस पर भी पैसला नहीं किया तो इन जनाब ने खुद को कैसे पहले ही दावितार मान लिया आपको बता देवा जनाब पूर्व ग्रैसेव गुलाब सिंग शक्तावत के सुपुत्र गजेंदर सिंग शक्तावत जो पूर्व विधायक भी रहे हैं और इस बार चुनाब से डेड़ वर्ष पूर्व स्वयम भूद आविदार बनकर प्रचार पसार में लग गए है वहीं साथ में गुम रहे समर्थकों ने भी उन्हें दाविदार मानते हुए जनता और कार्यकरताओं से जादा से जादा वोट दिलाने के अपिल की है जी हाँ जिले में सबसे बड़े सियासी अखाडे की धूरी रहे बलबनगर विधानसभा शेतर में आने वाले चुनावों की सुब भुहाहत तेज हो गई है और इसकी शुरुआत की है कॉंग्रेस से पूर्व विधायक रहे गजेंदर सिंग शक्तावत ने श्री शक्तावत ने गूपडी गाउं में कारे करताओं की एक बैठक लेकर विधानसभा शुनाव के लिए जुट जाने को कहा है पूर्व विधायक वप्रदेश कॉंग्रेस महासचिव गजेंदर सिंग ने भाजबा सरकार पर तीखा हमला करते हुए कहा कि आज अमीरों की इस जुमले बाज सरकार से जनता उप चुकी है जिसे समय रहते उखार फेकने की जरूरत है गरीबों के सरकार केवल कॉंग्रेस पार्टी ही है जो आम आदमी के साथ रहती है गोपडी गाओं के युवाओं और बुजर्गों ने शक्तावत का भविस्वाकत करते हुए आशापुडा मंदिस से चुनावी शंकनात किया इस बैटक में ब्लॉक अध्यक्ष मेगराज स्वर्णकार ने वसुंदरा सरकार को निकमी सरकार बताते हुए विकास के नाम पर छालावा करने वाली सरकार बताया वहीं आने वाले विधान सभा चुनाव में कॉंग्रस पित्याशी गजेंडर सिंग शक्तावत को भारी मतों से विजय बनाने का अहवान किया ब्लोग प्रवक्ता सुनील कुकडा एकाई अध्यक्ष शाम सिंग यूत अध्यक्ष शिवराज सिंग वरिस्ट नेता शक्ति सिंग सरपंच मांगी लाल पूर्व सरपंच प्रिथवी राज डांगी एकाई अध्यक्ष बाबुलाल डांगी विचार धारा मंच अध्यक्ष हेमंत जोशी, सरपंच प्रकाश दांगी, पूर्वकृषिय मंत्री, डाइरेक्टर भगवान अहीर, वरिस्ट नेता, लाल सिंग वप्रेम सिंग जहाला ने भी सम्होदित क्या वैसे बलब नगर सीट पर इस बार भी पूरे प्रदेश की नजर रहेगी, क्योंकि यहाँ पर पिछले चुनावों में सत्ता रूड पार्टी भाजबा की जमाना चपत हो गई थी आपको बता दे कि यहाँ पर पिछली सरकार में कॉंगर्स पार्टी से गजेंद्र सिंग शक्तावत विधायक थे लेकि जुनावों में वह निर्दलिये खड़े हुए रंधीर सिंग भिंडर से हार गए थे वही इस बार की चकर भी यहाँ पर त्रिकोनिय रहेगी हाला कि पिछले दिनों महाराज ने अब जुनाव नहीं लड़ने की बात कही थी वही गजेंद्र सिंग का खुद को दावेदार मानते हुए प्रचार करना यह साबित करता है कि इस सीच पर बदलाव की उमीद बरकरार है जिले के कुरापर थाना शेतर में फिर एक विवाहता ने फांसी का फंदा लगा कर आत्मात्या कर ली घटना थाना शेतर के लालपुरा गाव की बताए जा रही है सुमवार तरके शौच के बहाने से निकली लाली बाई मीना ने जंगल में पहाडी पर जाकर पेड़ पर रसी का फंदा लगाया और बाग में फंदे पर लटक गए परिजनों और खाकी की माने तो लाली बाई का मानसिक संतूलन ठीक नहीं था काफी दिनों से कुछ परिशान भी रहती थी कुछ दे बाद जैसे ही उज़ाला हुआ वहां से गुजरे लोगों ने लाली बाई के शौब को जूलता हुआ देखा तो तुरंत परिजनों और पुलिस को सूचना दे सूचना मिलते ही थानादिकारी मिठ्छो सिंग मैं जापता मौके पर पहुँची और शब को उतरवा कर पोस्ट माटम के लिए सीएट सी की मुर्दा कोट्रे में रखवाया जहां पंच नामे के बाद शब को परिजनों के सुपुरुत कर दिया गया शहर के हीरनमंगरी थान शेत्र में सुमवारतर के आग लगने से हड़कम्प मच गया हीरनमंगरी के सेक्टर शेय अलाके में एक भंगार की गुदाम में भयानक आग लग गए आग इतनी खतनाग थी कि देखते ही देखते सब ही छह दुकानों को अपनी चपेट में ले लिया और सब ही दुकाने पूरी तरह से जल कर खाक हो गए आग जनी की सुचना मिलते ही बड़ी तादाद में शेत्र की लोग मदद के लिए मौके पर पहुँच गए लेकिन आग की भया वहता के चलते उनके सारे प्रयास भी विफल ही दिखाई दिये मौके पर इखता हुए लोगों द्वारा इसकी सुचना दमकल विभाग को दी गई शेत्र वार्सियों की सुचना पर मौके पर पहुँची दमकल की 6 गाडियों ने आग बुझाने का काम किया करीब 3-4 गंटे की मशक्कत के बाद इस भयानक आग के उपर दमकल विभाग की टीम ने काबुपाया लेकिन तब तक तो आग में भंगार की 6 दुकानों को पूरी तरह से अपने आगोश में ले लिया शौट सर्किट से लगी आग से करीब 7 लाथ रुपए का भंगार का सामान जल कर खाक हो गया युवाओं को मतदान किपती जागरूप करने के साथ आने वाले लोग सभा और विधान सभा चुनाओं में अधिक से अधिक युवा अपने मताधिकार का प्रयोग करें इसके लिए सुमवार से एक अभ्यान शुरू किया गया है प्रशाशन की और से आगामी 30 नवंबर तक मतदाता विशेश संक्षित कारिकरम जलाया जाएगा जिसमें युवाओं को जागरूप करने का काम किया जाएगा इस अभ्यान के अंतरगत पूरे राजस्तान की सभी विधान सम्हाओं में वोटर लिस्ट को चस्पा कर दिया गया है और इसमें नए नाम जोडने के लिए युवाओं को जागरूप किया जा रहा है इस कारिकरम के अंतरगत 18 साल पूर्ण करने वाले युवाओं के नाम जोडने के साथ साथ उन नामों को भी हटाया जाएगा जिनके मृत्यू हो गई है या फिर जिनका छेत्र बदल गया हो निर्वाचन विभाग की मन्चा है कि युवाओं अपने मत का प्रयोग अधिक से अधिक करें और देश को आगह बढ़ाने में अपना सही योग करें इतना ही नहीं युवाओं देश से जुड़े और मतदान के माध्यम से सरकार के निर्मान में अपना योगदान दे निर्वाचन विभाग की और से इस कारेकरम के माध्यम से लोगों को जोड़ने का कारे किया जाएगा पर चस्पा किया जाएगा उसके बाद में जो युवा एक जनवरी दो जार अठारा को अठारा साल की उम्मर जो पूर्ण करने वाले हैं वो सभी युवा मतदाता का पंजीकरन किया जाएगा इसमें और इसके अलावा कुछ मतदाता जो छूट गे रहे हैं उनका भी पंजीकरन किया जाएगा कुछ मतदाता दूसरे भागों में पंजीकरत थे अपना दूसरे भाग में मामूली तोर पर निवास करने लगे हैं उनको एक भाग से दूसरे भाग में शिप्टिंग भी किया जाएगा कुछ मतदाता किसी कारण वस उनका नाम अटाना चाहते हैं उनका नाम अटाया भी जाएगा जिनकी मर्ति हो गी है और कुछ कारण हो गया है जो दूसरी जगे पर चले गए हैं उनका नाम अ'tाने की भी कारवय इसमें पूरी की जाएगी बारत के निर्वाचन आयोग की ये पूरी मंसा है कि जो यूवाब मतदाता है वे सभी यूवाब मतदाता जो ऐटारावर्स उननीस वर्स के जो है वो सभी जुड़े ताकि वो आने वाले समेह में मत कर सके और हमारा जो लोगतंतर है उस लोगतंतर में जो युवा है उनका समाविश रहे और उनकी बावनाओं का समाविश रहे और युवा लोगतंतर युवा बावनाओं के साथ में इस देश में आगे काम करें इसी मंसा के साथ में सभी युवाओं से और सभी मद्दाताओं से मैं आगरे करता हूँ कि वे अपना नाम पंजी करण को देख लें और अपना नाम नहीं है तो जरूर जुड़वाएं ताकि आने वाले समय में मद्दान के समय में आप मद्दान कर सकें उदापन न्यूज में फिलाल वक्तु चला है एक छुटिसी म्रेक का ब्रिके बाप फोरण हासर होंगे कहीं मत चाहिएगा हीरो मोटर्स के सभी टू वीलर्स वाहन विविन रंगो एवं मॉडर्स में उपलब तो हारो पर बुकिंग कर विविन उपहार पाएं रोयल मोटर्स कंपनी सतावन पंचवती उदापूर समपर्क करें 242-6838 रोयल हुंडई लगातार 9 वर्षों से आपकी सेवा में हुंडई के सभी मॉडल सभी कलर्स में उपलब बुकिंग का लाब उठाएं और आईए अपनी पसंद का मॉडल ले चाहिए त्योहारों पर एक्सटेंज एवं फाइनल्स की स्तुविधा उपलब अधिकरत प्रिक्रेता रोयल हुंडई 15-8 ट्रांस्पोर्ट नगर गोवर्दन बलास बाइपास के नस्दी उदापूर समपर्क करें 2640452 मनामा मूटर्स लगातार 25 वर्षों से आपकी सेवा में शहर के मध्य हीरो मोटो कॉप का सबसे अत्याधूनिक शोरूम बबग शोप हुसेन मुस्तफा की देख रेठ में जहां आपको मिलेगी अपने टू विलर्स वाहन पर एक्सटेंज की स्तुविधा वर फाइनिंस की स विदा भी, booking का लाप ठामे, मनामा मूटर्स, अपोजित बीन कोलेज, उदापो, कोलेग 98-292-44738 अपूम ऑल्सप्च णायओ की लाप ऑट्से वाहन जाताओधित तोरूमा मूटर्स, प्र बज्म ड्याद आपको मिलेग्ग ह्या विलेगी, बात hätten शोरूमा मुटर्स, शोरूमा मूटर्स, शोरूमा मूटर्स, बात थ〜च झाल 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 ब्रांडेट कपडों की सेल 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 स्मार्ट सीटी उदापुर में न्यू इंडिया इंटरनाशनल लेकर आया है कपडों की विशाल रेंज जिसमें आपके बच्चों के लिए उस दिन तो मैं डर ही गई थी रात के एक बजे मैं कहा जाऊ काफी भीड भी जमा हो गई थी भीड में से किसी ने मुझे जी बी एच ट्रोमा एमर्जनसी का कार्ड दिया मैंने वहाँ फोन किया सिर्फ एक कॉल करने से तुरंट एम्बिलेंस आ गई वहाँ के डॉक्टर नर्स और स्टाफ ने ऐसे संभाला कि मुझे कुछ पता ही नहीं चला उफ पापा क्या बोलू उसके बाद नर्स ने जब मेरे कंधे पर हाथ रखा तु मुझे एक भरोसा मिला पापा सिर्फ एक सलाह ने सब कुछ पहले जैसा ठीक कर दिया तू तो पागल है पापा आप ही तो हो हमारे सब कुछ एक्सिडेंट, ट्रोमा या किसी भी एमर्जेंसी में भरोसा कर सकते हैं जैपूर के बाद प्रदेश का एक मात्र ने बी एच प्रामानित होस्पिटल जी बी एच अमेरिकन होस्पिटल कोठी बाग, भट जिकी बाडी, उधैपूर धमाका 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 संकल्ब इन्फ्रास्टेट एंड डवलिपर्स लाया है प्लोट ही प्लोट जी हाँ, लीजिए स्पार्ट सिटी में अपने घर का संकल्ब संकल्ब इन्फ्रास्टेट एंड डवलिपर्स के संग् तन्वर्टेट आवासी भूखन आसान मासिक किष्टों में भूखन उपलात 500 वर्क फूट पर 11,000 रुपे डाउन पेमेंट और 4,250 रुपे की साथ आसान मासिक किष्टे हमारे द्वारा 8 वर्ष पूर्व बेचे भूखन की कीमत आज है 6 गुना 21 वर्ष पूर्व बेचे गए भूखन की कीमत आज हो चुकी है 80 गुना सिर्फ घर बनाने के लिए ही नहीं सुलहरे भविश के लिए भी इन्वेस्ट कीजिए मुख्य विशेश्टाएं पट्टे शुदा प्लोट हाथ हो हाथ कबजा सभी वर्गों के लिए प्लोट उपलप्त है आबादी के नस्दीक 30 विट डामर रोड हाइवे टर्च प्लानिंग पेट्रोल पम के पास प्रतापनगर 24 से मातर 25 पिनिट के दूरी पर दबोग 24 से मातर 10 पिनिट के दूरी पर टभोक मावली हाइवे के पास आसुनिया की मादरी में आवासी कन्वर्टेट भूखन उपलप्त नियांग शर्ती लागों कार्याले संकर्प इंफ्रेस्टेट एंड डेवलेपर्स रूपशी प्लाजा, SBI बैंक के सामने डक्षिनी सुन्दरवास में रोड उडापोर कॉल इट 73400-34134-8890669683 डॉक्टर आत्रे, नेत्र चिकित साले, पिछले 24 वर्षों से डॉक्टर जेपी आत्रे के नेत्रत में एक ऐसा संस्थान जो देता है आखों की कंप्यूटर एवम अत्याधुनिक मशीनों द्वारा जाज एवम नंबर निकालने की सुभी था मोतियाबिंद के ऑपरेशन के बाद मोटी चश्मे से मुक्ती इंट्रा ओक्यूलर लेंस, इको रूल कंप्यूटर युएसे द्वारा फिटिंग काला बानी, मोतियाबिंद, नाखुना, नासूर आदी के ऑपरेशन, माइक्रो सर्जरी द्वारा, निकॉन एन जैपान जर्मिनी द्वारा आयतेत फेको मशीन द्वारा मोतियाबिंद का बिना टाके वाला ओपरेशन नेत्र बैंक एवं पुथली प्रत्यारोपन सुवी था, भैंगापन का कसरत एवं शेल लिक रियाद्वारा इलाज, 24 घंटे भरती सुवी था, माइनस के नंबर का चश्मा उतायने का ओपरेशन, आरके एनलेजिक अती आधुनिक वातानुकुलित परामर्श कक्ष एवं ओपरेशन कक्ष, परामर्श समय प्राधह नोब से दौपहर दो बजे तक, दौपहर चार से सायं साथ बजे तक, रविवार पूर्ण अमकाश संपर्प, डौक्टर आतरे नेतर चुकित साले, 1920 प्रथम मंजिल, ताउन होल लिंक रोड कॉर्परेशन बैंक के पास, उदापूर राजस्थान, कॉल इट 2561600, मॉबाइल लंबर 9829041330 जीलो के नगरी स्मार्ट सिटी उदापूर के सेक्टर फाइब में आ गया है तूल सिरी, जहां आप उठा सकते हैं लजीज व्यंजनों का लुप्त, साथ ही आपको मिलेगा फैमिली बातावरेट, डेडिकेटेट स्टाफ, इतना ही नहीं, फैमिली, फ्रेंज, गेट चानीज में कोर्स, दाल, ब्रेट्स, पनीर स्पीशल, राइस, साउट इंडिन दिशिस, सैंविचेश, पास्टास, पीजा, शेफ स्पीशल, और सिजलर्स, तुलसी लीफ, इंडियन कुजन रस्टोरेंट, एड्रेस, हिरनमगरी, में रोर, सेक्टर फाइब, उदापूर, और नाओ, 0294-2460-709, हर आदमी का सपना, घर हो अपना, इसी उम्मीद के साथ, राजस्थान के स्मार्ट सिटी उदापूर में, राधिश्री इंप्राटिक इंडिया प्रावेट लिमिटेट पेश करता है, राधिश्री विहार 4, आसान मासिक किष्टों में आवासी भू 250 रुपे की पिचोतर आसान मासिक किष्टें, 2000 वर्गफुट पर मातर 32,400 रुपे डाउन पेमिन, 4,600 रुपे की पिचोतर आसान मासिक किष्टें, विशेष्टाएं, 30 फिच रोड, मंदिर, हरा भरा वातावरन, आबादी के नस्दिक, सभी वर्गों के लिए भूखन प्लब्ध, दुकानों के प्लोड भी उप्लब्ध हैं, प्रताप नगर से मातर 15 मिनिट की दूरी पर, देबानी जिंक चोराहे से मातर 10 मिनिट की दूरी पर, मीठानीम से मातर 5 मिनिट की दूरी पर, एरपोर्ट के पीछे 10 मिनिट की दूरी पर, नियम वश्ष्वर्ती ला ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है केरल में वामपंथी सरकार द्वाला संग और उनकी विचारधाराओं से जुड़े लोगों पर हो रहे अत्याचार के विरोध में आखिल भारते विध्यारती परिशत ने जंगी प्रदेशन करने की योजना मनाई है आगामी 11 नमबर को विध्यारती परिशत के हजारों सदस्य केरल के त्रिवेंद्र पुरम में एकतरत होकर सरकार के विरोध में आवाज बुलंद करेंगे केरल में किये जाने वाले धर्णा परदेशन में उद्यापुर के डेर सो से जादा ABVP के कारेकरता भाग लेंगे वहीं पूरे परदेश से भी 1500 से जादा कारेकरता केरल पहुचिंगे इसके लिए उद्यापुर में रविवार को ABVP के पतातिकारियों की और से एक पोस्टर भी मोचन किया गया जिसमें केरल की वाम बंधी सरकार की गदिविधियों को दर्शाय गया है साथ ही केरल में किये जाने वाले विरोध में अधिक से अधिक कारेकरताओं के पहुचने की अपील भी की गई विध्यारती परिशद के विभाग संगछन मंत्री पूरण सिम्ह ने बताया कि पिछले कुछ समय से केरल में संग की विचार धारों से जुड़े संगछनों के सदस्यों पर जिस तरह से अत्याचार किया जा रहा है उसके विरोध में ABVP जोड़दार प्रदर्शन खरने के बाद केंदर सरकार से मांग करेगी केरल में इस तरह की घटनाओं पर अंकुष लगाया जाए और अगर ऐसा नहीं होता है तो वहाँ पर रास्रपती साशन लागू कर वामपंथी सरकार की तानशाही को खत्म किया जाए केरल में होने जा रहे है लगबग 50,000 कारेकरताओं की रेली और केरल की कम्यूनिट सरकार वामपंथी सरकार की खिलाफ यह दर्णा होने जा रहा है क्योंकि जिस तरह से आये दिन वहाँ सरकार के आने के बाद में अकिलबारती विद्ध्यारती परिश्द और संग के संग्छनों के विचार परिवार के कारेकरताओं के साथ जिस प्रकार की गटनाएं वो नर्संस आते हैं और उन पर हमले जिस प्रकार से करते आ रहे हैं वो और एक भैका वातावरनमा बना रखा है उसके खिलाफ ABP ये लगबख देशवर में 50,000 कारे करते हैं उसाथ केरल सरकार के खिलाफ ये धरना परदसन करने जा रही है ताकि ये कम्मिनिस्ट्रों का जो काला चहरा नकाब जो उनके सामने पूरे देशवर में एक बना रखा है कि देश तोड़ने की बाते ये एक तरफ जैन्यू दिली में करते हैं जैन्यू उनिविश्विद्याला में और एक तरफ केरल में ये वहां के आम चात्रों के उपर जिस प्रकार के अमला है वहां के विचार के लोगों के साथ अमले करते हैं तो इनका दोरा रवया आम लोगों के सामने दिख रहा है और वहीं जो ये पूंजीवादी, सामेवादी और इस प्रकार की जो बाते कर रहे हैं उसी केरल में आये दिन आज सिक्षा का वातावन खराब हो रहा है जहां संस्कर्ती में केरल एक इतना अच्छा स्वर्ग की तरह माना जाता है वहाँ की प्रकर्ती इतनी अच्छी है उसमें उस ट्यूरिज में को इन सब को सिक्षा को आगी बहुत सारे जो विशवा हैं इन सब को आज वहां का विशे जो बिल्कुल एकदम खतम हो गया और एक रवाया कमिने सरकार का जो पूरे देशवर के भैका बना हुआ है शिक्ष्या का वातावन गड़ बड़ा गया उसके खिलाब एबीपी परदसन करने जा रहे है ताकि केंदर से मांग भी है कि जल से जल दिये वामपन्ती संगस्टनों के उपर बैन लगे और इनके खिलाफ जो कड़ी से कड़ी कारवाई हो बैका वातावन जो बना हो खरा हो और हमारे कारे करता हो के उपर शहर के सेंटर पबलिक स्कूल में रविवार का दिन काफी उत्साह से भरा रहा यहाँ पर आयोजित कॉमन्स ओलम्पियाड में शहर और आसपास के सेकड़ो छात्रों ने शरकत की बड़ाला क्लासेज और सन क्लासेज की और से यह आयोजिंग किया था इस ओलम्पियाड में 40 प्रशन पूछे गए थे जिनमें 30 प्रशन लेखा शाष्टर के और 10 प्रशन मानस एक योगिता के थे दो वर्गों में ये परिक्षा आयोजित की गई थी जिसमें सीनियर वर्ग में पहला पुरसकार 51,000 रुपै और 100 प्रतीशत स्कॉलर्शिप रखा गया था इसके साथ ही पहले 25 इस्थानों पर रहने वाले चातरों के लिए भी नगत पुरसकार के साथ इस कॉलर्शिप में भी राहत दी गई थी और ये पुरसकार जूनियर वर्ग के लिए भी आयोजित किये गए थे बढ़ाला क्लासिज वसन कॉलिज के संयुक्त तत्वाधान में यह जो आज कॉमर्स ओलमपियाड आयोजित किया जा रहा है सेंट्रल पब्लिक स्कूल सीपीएस पुपाल पुरा में इसमें चात्रों की भारी भीड उम्रिये मतलब यह चात्रों में कॉमर्स के प्रती रुजान को दर्शाता है और यह भीड देखते हूं हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि वह दिन दूर नहीं जब अब उदैपुर कॉमर्स नगरी के रूप में जाना जाएगा जैसे को जिसमें हमने 40 प्रश्न पूछे हैं 30 प्रश्न अकाउंटेंसी से रिलेटेड हैं वह 10 प्रश्न मेंटल एबिलीटी वह लॉजिकल रीजिनिंग से रिलेटेड हैं पुरुषकार राशी के बारे में अगर मैं बताऊं तो फर्स प्राइज हम 51,000 कैश 51,000 कैश वह 100% स्कॉलर ऐसे ही कई नकत पुरुषकार वह कॉंसलेशन प्राइज भी हमने रखें साथ ही हमने हर पार्टिसिपेंट को एक 6,000 रुपए का स्कॉलर्शिप वाउचर और सेटिफिकेट भी दिया है पाए आज पेपर और स्पीड होनी जरूरी थिया आज ही पता वड़ा, बढ़ाला क्लासिस में जाने के बाद मेरे कंसेट्स बहुत ख्लियर हो और जिससे मेरे बहुत हल्प हुई है रटने वाली जो पद्दती है उसको दूर करके कंसेप्स क्लियर करने वाली पद्दती बड़ाला क्लासिस ला रही है क्या ऐसा कहा जा सकता है हाँ बिल्कुल बेशक पेपर का लेवल किस तरह से था इजी था एवरिज था या टफ था जिस बच्चे के कंसेप्स क्लियर है उसके लिए आसान था फेपर लेकिन जो बहुत जल्दी-जल्दी में था और उसके कंसेप्स इतने बढ़ी आ नहीं हो पाया अच्छा फेपर तो बविश्य में आपकी जो बविश्य को लेकर आप 12th क्लास में है तो अब आप जो भविश्य को लेकर जो प्लानिंग कर रहे हैं उसमें यह एक्जाम कहां तक महतुमन भूमिका निभाएगा कहां तक आपको हेल्प मिलेगी आज मुझे यह पेपर जानके बहुत मोटिवेट हुआ कि जी हां मैं 12 के आगे सीय परस्यू कर सकता हूं क्योंकि अ क्याइब करना चीए यह पेपर खाफी अच्छे लेवल का था और पूरा कंसेप्स था जैसके कंसेप्स कितने क्लियर हैं और मेंटल अबिली था मेंटल लॉजिकल रीजनिंग उसका आईक्यू जज़ करने क्लिए परफेक्ट था पेपर पेपर गच्छे लेवल का सेट किय इस सम्मान के बाद बैंक के अध्यक्ष शिव प्रकाश श्रिमाली ने उद्यापुर प्रवास के दोरान पत्रकारों से बादचीत में साथ किया कि बैंक पूरे प्रदेश के 15 जीलों में कार्य कर रहा है और कुल 667 शाखाओं के माध्यम से ग्रामीन शेत्र के महिलाओं और पुरुशों को मजबूत करने का कार्य किया जा रहा है बैंक भारत सरकार की समस्ते लोक कल्यानकारी सामाजिक सुरक्षा योजनाओं को सही प्रकार से संचालित कर रहा है और बैंक ने ग्रामीन शेत्रों को जादा से जादा फोकस किया है बैंक की और से स्वयम सहायता समुको फाइनस भी किया जा रहा है ताकि ऐसे समुको के माध्यम से महिलाएं आत्मन निर्भर हो सके संदर ब्रांच बनाने एक प्रयास किया है आज हमारे उद्यपूर की जो बारा साखा हैं समस्थ साखा हैं बहुत अच्छी कंडिशन में हो गई गराक से गराकों को भी हमने बेहतर सेवा देने के लिए उसमें उच्छितिस्तान बनाया माननी है दोनों कुल्पती मोदे हमा क्रuman नोैं में चाहते हैं हमारे राजतान के सोला जीप सारी को यहां उद्यपूर में होंगे skin मेले में जो खासियत होगी करशिव ओस्वी देले की तरफ से जो किसानों के लिए काम किया जा तुम हुआए उसके 60 प्रसार के लिए 16 जीलों में उस समाचार को उस उनके प्रयासों भीस को प bogढ़ा यह हमने सारे सारे कंट्रोल उसको यह भुला है और हमारे रास्तान मर्दरा गमीड बैंक का एक दिया है कि ग्रामीन दस्तकार वाडी कारेकरम क्योंकि उद्धपूर में जमीन कम है उन मैलाओं के लिए, सेल्फ हेल्प ग्रूप में मैलाओं के लिए, बैंक के अंदर गाओं की बची या बहु दोनों में से जो भी दस्वें पास हो, उनको बैठा करके गाओं की मैलाओं को सुविधाय और सेवाय देने के लिए प्रयास किया गया है, लगबग 11 बैंक सक्कियां हमारे द्वारा गाओं साखाओं में बैठाई गई है, जिससे हमारा प्रजार बड़ा है, टेकनोलोजी के छेत्र में भी हमारे द्वारा पूरा इस पर एसक्यू टीम के हरी सिंग चोहान, दिलेपराद चोहान, मोर्ज सिंग, भूपेनर सिंग, हूर जी वन नेतिया ने बड़ी साथधानी से अजगर को पकड़ कर आराम पूरा बन शेत्र में छोड़ा, जिले के कानोड नगर पालिका बोड की बैठट में अधिक्रमन क को हटाने के लिए हुए हंगामे के बाद, पालिका प्रशाषन अधिक्रमन हटाने की कारवाई को अभियान की तरह लिया है। जमीन से सुमवार को अतिक्रमन हटाये गया आपको बता दें कि अतिक्रमियों ने पालिका की बेश किम्ती जमीन पर काफी समय से अतिक्रमन का रखा था कारवाई के दोरान पार्शद कोमल कामरिया, भवानी सिंग चोहान, बजरंग दाफ स्वैशनव, कोमल चौधरी, लोकेश सुथार, लालू राम मेकवाल सहित कई पार्शद वपालिका कर्मचारी भी मौजूर थे नगरपालिका के जमीनों को मुक्त करा करके आवासी योदनाय, व्याबसाहिक योदनाय या जनुपयोग में जो भी काम इन जमीनों से हो सकता है, उसको पूरा बोर्ट करने का प्रयास करेगा और नगरपालिका अब किसी को भी आपने भूमी पर अतिक्रमन नहीं करने टेपर्जीले के कोटड़ा कस्वे में राश्टी स्वयन सेबक संग का दीपावली स्निहमिलन का रिक्रमाय उचित किया गया शेत्र के पी पलेश्वर महादेव मंदिर परीसर में हुए इस कालिक्रम में आस पास के दरजनो स्वयम सेव को निशरकत की कालिक्रम में वक्ताओं ने कहा कि बरतमान समाज में संग की बहुत आवशकता है क्योंकि हमारे अंदर जब तक समरस्ता का भाव नहीं होगा विधाय गजेन विसिंग शप्तावत वल्लब नगर के घूपडी से किया चुनाव शंकनाद अल सुबा आग लगने से हिरन मंगरी में मचा हड कंप बंगार की छै दुकाने पूरी तर जल कर दुल खाक कुराबड में फिर एक महिलान की आप महत्या मुह अंधेरे फांसी के फंदे पल लचक कर ली अंतिर सांस और चुनावायोग नेक शुरू किया एक माह का अभियान मतदाता पहचान पत्र बनवाने के लिए युवाउं को करेंगे जान पूरुक अब आप अपना पसेंदीदा न्यूस चैनल उदापू न्यूस देख सकते हैं यूट्यूब पर बेस के लिए आपको यूट्यूब पर जाकर सर्च करना होगा उदापू न्यूस उसमें अपनी लोगिन आइडी लिखनी होगी और सब्सक्राइब करना होगा उद्याप न्यूस के इस बुलिटरी में फिल हाल इतना ही शेहर के तमाम हलतलों से आगे फीर उपरू करवाते रहेंगे तब तक के लिए दीचे इजाज़त जैश्री नागदा को और खबरों के लिए देखते रहें उद्याप न्यूस नमस्कार